दोस्तों, एक सवाल तो हर एचआईवी पेशेंट के मन में आता है कि जो एचआईवी से एड्स में कन्वर्ट होने में कितना वक्त लगता है, ठीक है, क्योंकि एचआईवी तो एक वायरस है और एड्स बीमारी है, ठीक है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। तो एचआईवी से एड्स होने में कितना टाइम लगता है और अगर एक बार आपको एड्स हो गया तो आप कितने वक्त तक जिंदा रहोगे। तो आज के वीडियो में हम लोग इसी बारे में बात करने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब किए होना बिल्कुल ना जाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुर्वेदाचार्य Dr. Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों, जो एचआईवी है, ठीक है, एचआईवी और एड्स में दोनों में कंफ्यूजन दूर कर देता हूं सबसे पहले, क्योंकि बहुत से लोगों को कंफ्यूजन है कि एचआईवी एक वायरस है और एड्स एचआईवी की वजह से होने वाली बीमारी है। अगर एचआईवी की फुल फॉर्म की बात की जाए तो ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ठीक है, और एड्स की फुल फॉर्म की बात की जाए तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। तो ये एचआईवी की वजह से आपको आगे जाके एड्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब बात करते हैं कि कितना टाइम लगता है उसके अंदर, तो वो कोई टाइम फिक्स नहीं है, ये, ये नहीं है कि हाँ एक टाइम पीरियड है। बाकी अगर बेसिकली आपको रिसर्च बेस्ड एक डॉक्यूमेंटेशन की बात करूं तो भाई दस पाँच से सात साल लगता है अगर आप प्रॉपर तरीके से मेडिकेशन नहीं ले रहे हो, और अगर आप, आप एआरटी ले रहे हो तो आपको आठ से दस साल बस, ज़्यादा है ज़्यादा। और उसमें भी वेरिएशंस हैं, अगर आप डिपेंड करता है आपकी इम्यून सिस्टम के ऊपर, कुछ लोगों को जल्दी हो जाता है, कुछ लोगों को और वक्त लग सकता है, ठीक है। तो वो कोई फिक्स टाइम नहीं है कि हाँ भाई इतना ही टाइम लेगा, ये सिर्फ थ्योरेटिकल है, पेपर्स पे है, प्रैक्टिकल लाइफ में इसका कोई लेना देना नहीं है, कोई फिक्स नहीं है। डिपेंड आपके ऊपर करता है, आपकी हैबिट्स के ऊपर करता है, आप क्या खा रहे हो, कैसे रह रहे हो। जो लोग स्मोकिंग ड्रिंकिंग वगैरह करते हैं उनको तो जरूरत ही नहीं है इन सब की, वो पहले ही निकल लेंगे क्योंकि वो अपनी जान के साथ खुद खिलवाड़ कर रहे हैं, ठीक है। बाकी बात करें अगर, अगर आप प्रॉपर तरीके से मेडिकेशन ले रहे हो, दवाइयाँ ले रहे हो, अगर आयुर्वेद दवाइयाँ लो तो बहुत ही बढ़िया, आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी इन सब चीज़ों की, आराम से ठीक हो सकते हो। और अगर बात करें आपके खान पान की, एक्सरसाइज की, ये सब तो प्रॉपर तरीके से कर रहे हो तो आपको बहुत ही लंबे समय तक अच्छी लाइफ जी सकते हो, ठीक है। और बात करें अगर ये एचआईवी और एड्स की, एक बार मान लो एचआईवी है ना, एचआईवी बेसिकली तीन स्टेज में होता है, जैसे मैंने पहले वीडियो बताया आपको कि प्राइमरी है, क्रॉनिक है और बाद में आता है एड्स, ठीक है। तो ये एड्स का जो जैसे कि मैंने बताया आपको, ज़्यादा है ज़्यादा, ज़्यादा है ज़्यादा आठ से पाँच से दस साल बस, इससे ऊपर नहीं लगता है कि आपको एचआईवी से एड्स में कन्वर्ट होने में, ठीक है, वो हो जाता है। पर अगर यहाँ पे बात की जाए आपका जो सी डी फोर बेस पे, क्योंकि बहुत से लोगों का सी डी फोर बहुत ही तेजी से गिरता है, तो बेसिकली सी डी फोर बेस के हिसाब से बात की जाए तो दो सौ सी डी फोर से नीचे जाने के बाद एड्स होने का खतरा सबसे ज्यादा होता है। अगर आपका सी डी फोर लेवल दो सौ से नीचे जा रहा है तो सावधान हो जाओ, आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट की जरूरत है, बहुत ही स्ट्रिक्ट ट्रीटमेंट की, स्ट्रिक्ट डाइट की जरूरत है, क्योंकि एक बार दो सौ से नीचे चला गया तो आपको एड्स होने का खतरा बहुत ही जबरदस्त रहता है। और अगर एक बार एड्स हो गया तो जीवन जो साइकिल है आपका, डेथ साइकिल, बहुत से लोगों को सवाल होता है कि भाई कितने साल तक जिंदा रहेंगे, तो वो आपका दो से तीन साल मैक्सिमम होता है, क्योंकि पेशेंट है ना, बीमारी से नहीं, डर से मरता है, ठीक है। और डर के साथ साथ आपकी जो, क्योंकि एक बार सी डी फोर अगर 200 से नीचे आ रहा है, बहुत से लोगों का 100 से नीचे चला जाता है, इतना कम सी डी फोर है मतलब इम्यून सिस्टम पूरी तरह से खत्म हो चुका है और आप एक छोटे से जुकाम के वायरस से भी डेथ हो सकती है आपकी, क्योंकि वो आपके अंदर न्यूमोनिया को पैदा कर सकता है। तो आपकी डेथ एक छोटे से जुकाम के वायरस से भी हो सकती है अगर एड्स में एक बार कन्वर्ट हो गया, क्योंकि शरीर की बीमारी से लड़ने की क्षमता तो पूरी तरह खत्म हो ही चुकी है, तो आप बचोगे कैसे? तो अगर एचआईवी से एड्स में कन्वर्ट हो जाए उससे पहले ही आप प्रॉपर ट्रीटमेंट चालू करें। आयुर्वेद ट्रीटमेंट से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, क्योंकि बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट है आयुर्वेद के इसके अंदर, बहुत ही गजब के रिजल्ट है। तो अगर उससे रिलेटेड कोई भी ट्रीटमेंट की जानकारी चाहिए तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में और स्क्रीन पे भी चल रहा है। और जहां तक मुझे लगता है शायद मैंने आपके सभी सवालों के जवाब दे दिए हैं। एचआईवी कितने दिनों में कन्वर्ट होता है, साथ ही कितने साल तक पेशेंट जीवित रहता है। और अगर कोई भी जानकारी मुझसे रह गई हो, गलती हो जाती है, इंसान हूँ, तो आप मेरे को कमेंट में जाके पूछ सकते हैं। बाकी ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए, आगे भी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ ऐसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।